हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नई वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों जैसे ही सर्दी आना शुरू हो जाता है तो सर्दी आने के बाद आपने देखा होगा घरों में adrak wali chai बनना शुरू हो जाता है। कभी-कभी आपकी मम्मी कहती होंगी अदरक का रस पी लो, तो काफ़ी जगह आपने देखा होगा कि जो भी आप सब्जी वगैरह बनाते होंगे वहाँ पर भी अदरक का यूज़ किया जाना शुरू हो जाता है। दोस्तों ऐसा क्या होता है अदरक में जिसके कारण सर्दियाँ आते ही लोग अदरक खाना शुरू कर देते हैं? दोस्तों ये जो प्रश्न है कहीं ना कहीं आपके दिमाग में कभी-कभी आता होगा, लेकिन इसके बारे में आप जानते नहीं होंगे कि इसका क्या कारण है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिए जिससे कि आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो अदरक होता है उसकी जो प्रकृति होती है वो क्या है, गर्म होती है। दोस्तों जब आप अदरक खाते हैं तो आपको जैसा पता होगा जब सर्दियां होती हैं दोस्तों, सर्दियों में जो हमारे जो बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो काफ़ी कम हो जाता है, क्योंकि दोस्तों जो हमारी सराउंडिंग होती है सराउंडिंग में काफ़ी ठंडी होती है और वही ठंड हमारी बॉडी में जाती है। अब दोस्तों जब हम अदरक जैसी चीज़ों को खाते हैं दोस्तों अदरक की प्रकृति है गर्म, तो, तो जब हम अदरक को खाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी जो बॉडी है उसमें क्या गर्मी का एहसास होता है। तो दोस्तों इसलिए सर्दियों में अदरक खाना ज़रूर चाहिए। दोस्तों अदरक को आप किसी भी फॉर्म में खा सकते हैं, आप चाय बनाकर पी सकते हैं, आप उसका रस निकाल के पी सकते हैं, आप सब्जियां में डालकर खा सकते हैं। दोस्तों अदरक का लोग अलग-अलग तरीके से सेवन करते हैं। दोस्तों आप किसी भी तरीके से सेवन कर सकते हैं, बस दोस्तों ध्यान ये रखना है कि बस अदरक की प्रकृति गर्म है, इसीलिए लोग इसको सर्दियों में खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। और दोस्तों यदि कोई आप ऐसा ही और वीडियो पाना चाहते हैं दोस्तों आप comment बॉक्स में comment करके बता सकते हैं, उसका हम आपको बहुत ही रिप्लाई करेंगे। दोस्तों यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं दोस्तों जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर आप प्रेस करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। दोस्तों यदि कोई आपका प्रश्न है तो दोस्तों आप comment बॉक्स में comment करके आप अपनी प्रॉब्लम को पूछ सकते हैं, उसका हम आपको बहुत ही रिप्लाई कर देंगे। दोस्तों यदि आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं दोस्तों जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर आप प्रेस कर दें, प्रेस करते नोटिफिकेशन बेल आइकन उस पर आप प्रेस कर दें। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।